Hi friends, welcome back to my channel. Today I discuss mainly about the topic of adrenal gland. Adrenal gland जो होते हैं जो कि किडनी के सबसे ऊपर वाले पार्ट्स में होते हैं। Adrenal gland जो होते हैं वो किडनी के सबसे ऊपर वाले पार्ट्स में ग्लैंड होते हैं जो कि हार्मोन सीक्रेट करने का काम करते हैं। उस ग्लैंड को Adrenal gland कहते हैं। आज हम Bsc nursing के एक छोटे से टॉपिक्स Adrenal gland की बात करेंगे। अक्सर शॉर्ट नोट्स में Bsc nursing में पूछे जाते हैं Adrenal gland को डिस्क्राइब करें, describe the detail of adrenal gland या फिर write about the adrenal gland. So adrenal gland जो होते हैं वो किडनी के सबसे ऊपर वाले पार्ट्स में होते हैं, ऊपर वाले पार्ट्स में उपस्थित होते हैं और इस Adrenal gland को सुपरनल ग्लैंड भी कहा जाता है। Adrenal gland is also called the suprarenal gland. प्रत्येक Adrenal gland का जो भार होता है वो 5 ग्राम्स होता है। प्रत्येक Adrenal gland का भार 5 ग्राम्स होता है और Adrenal gland दो अलग-अलग भागों में होते हैं। Adrenal glands के दो अलग भाग होते हैं। First, this is the figure of kidney and upper part of situated on adrenal gland. Adrenal glands दो टाइप्स के होते हैं, दो अलग प्रकार के होते हैं। ऊपर वाला जो पार्ट होता है, upper part is called adrenal cortex. ऊपर वाला पार्ट होता है जिसको हम लोग एड्रेनल कॉर्टेक्स कहते हैं। And inner part of called adrenal medulla. अंदर वाले पार्ट को हम लोग Adrenal medulla बोलते हैं। And adrenal cortex, adrenal cortex जो होते हैं जब ह्यूमन मेच-, जब ह्यूमन जो होते हैं मैच्योर हो जाते हैं तो एड्रेनल कॉर्टेक्स जो होते हैं वो अलग-अलग थ्री सेल्स से मिलके बनी होती है। एड्रेनल कॉर्टेक्स अलग-अलग थ्री लेयर्स ऑफ सेल्स से बने बन जाते हैं। एड्रेनल कॉर्टेक्स वो थ्री लेयर ऑफ सेल्स होते हैं। फर्स्ट होते हैं zona glomerulosa and second is zona fasciculata and third layer is zona reticularis and three layers of adrenal cortex. Adrenal cortex के थ्री लेयर्स हुए। This is the inner, this is the inner part of adrenal cort-, adrenal gland. तो Adrenal gland, adrenal gland की सबसे, Adrenal glands की सबसे बाहरी वाले जो लेयर होते हैं वो, वो कैप्सूल से कवर्ड होते हैं। एड्रेनल की सबसे बाहरी वाले जो कवर्ड होते हैं वो एक कैप्सूल से कवर्ड होते हैं जो कैप्सूल्स कनेक्टिव टिश्यूज से बने होते हैं। तो adrenal gland is covered by the connective tissue capsules. Adrenal gland जो होते हैं वो कि वो कैप्सूल से कवर्ड होते हैं जो कैप्सूल्स कनेक्टिव टिश्यूज़ का बना होता है। एंड सेकेंड एंड उसके नीचे जो लेयर्स आते हैं वो three adrenal, adrenal adrenal cortex के लेयर आते हैं। एड्रेनल कॉर्टेक्स सबसे बाहर वाला लेयर होता है एंड ये इसके नीचे जो थ्री लेयर्स आते हैं जोना ग्लोमेरुलोसा, जोना फैसिकुलेटा और जोना रेटिकुलेरिस, ये थ्री लेयर्स जो होते हैं, ये थ्री लेयर्स, ये थ्री लेयर्स जो होते हैं वो adrenal कॉर्टेक्स को बनाने का काम करते हैं। एड्रिनल जोना रेटि जोना ग्लैमुलोसा जो होते हैं वो कॉर्टेक्स की सबसे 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 आउटर पार्ट्स होते हैं, जो कि वन से लेके फिफ्थ भाग जो होते हैं वो कॉर्टेक्स का बनाते हैं। जोना ग्लैमुलोसा सबसे बाहर वाला पार्ट्स होता है जो कॉर्टेक्स का वन से लेके फिफ्थ भाग बनाता है। एंड ये जो होता है ये कैप्सूल्स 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 का मतलब होता है कि adrenal gland की सबसे adrenal gland की सबसे बाहरी लेयर को कैप्सूल्स कहते हैं। तो कैप्सूल्स की सब ये कैप्सूल्स के अंदर एक छोटा सा लेयर होता है, स्मॉल जोन होते हैं। किसकी? जोना ग्लैमुलोसा। जोना ग्लैमुलोसा की सबसे जोना ग्लैमुलोसा सबसे बाहरी वाला कॉबोस होता है, कैप्सूल्स का सबसे बाहरी वाला भाग होता है जो कि वन बाय फिफ्थ भाग बनाता है कॉर्टेक्स का। और कैप्सूल्स की सबसे इनर पार्ट्स, अंदर वाला पार्ट्स जो होता है इसमें छोटी सी छोटी सी परत होती है, छोटी सी परत होती है जोना जोना ग्लैमुलोसा का। जोना ग्लैमुलोसा जो होते हैं वो दो प्रकार के ये हार्मोन सीक्रेट करने का काम करते हैं। फर्स्ट होता है एल्डोस्टेरोन एंड सेकेंड होता है corticosterone. And second is zona fasciculata. And zona fasciculata, जोनो जोना फैसिकुलेटा जो होते हैं वो सबसे मिडिल मिडिल पार्ट्स होते हैं, जो मिडिल पार्ट्स होते हैं जो adrenal कॉर्टेक्स के मिडिल भाग को बनाते हैं। ये थ्री से लेके फिफ्थ, ये कॉर्टेक्स के थ्री से लेके फिफ्थ भाग को बनाते हैं और ये सेल से बनी होती है। तो ये जो होते हैं ये कॉल्यूम ऑफ सेल्स, सेल के बहुत सारे कॉल्यूम से मिलके बनी होती है, मतलब वो ये कॉल्यूम सेल के बहुत सारे कॉल्यूम से मिलके बनी होती है zona fasciculata. And third layer is zona reticularis. तो जोना रेटिकुलेरिस सबसे इनर पार्ट्स होती है, कॉर्टेक्स की सबसे इनर पार्ट्स होती है जो कि वन बाय फिफ्थ भाग, जो कि कॉर्टेक्स की इनर भाग होती है जो कि वन बाय फिफ्थ फिफ्थ भाग बनाती है कॉर्टेक्स की, सबसे इनर पार्ट्स को बनाती है। एंड ये जो होते हैं ये नेटवर्क लाइक अरेंज होते हैं एक दूसरे से, जोना जोना रेटिकुलरिस जो कि नेटवर्क की तरह एक दूसरे से जुड़ी होती है। And and at the last is adrenal medulla. Adrenal medulla जो होते हैं, adrenal मेडुला ये सबसे इनर पार्ट्स होते हैं adrenal gland के। adrenal मेडुला सबसे इनर पार्ट्स होते हैं adrenal gland की, जो कि हार्मोन्स को, जो कि हार्मोन्स को कंट्रोल करने का काम करती है। और ये और ये फाइट टू फाइट रिस्पॉन्स, मतलब किसी भी चीज़ को सामना करके और उसे भगाने का काम करती है। adrenal मेडुला होते हैं वो क्रोमेफिन सेल्स की बनी होती है और क्रोमोफिन सेल्स की adrenal adrenal medulla chromaffin cells की बनी होती है। और इसमें क्रोमेफिन ग्रैनुल्स में बहुत सारे जैसे कि protein, lipids, adenine adenine nucleotides, mainly ATP, ये सारे इंक्लूड, ये सारे कंटेंट होते हैं, ये सारे क्रोमेफिन ग्रेनुल्स में कंटेंट होते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग पढ़े कि adrenal gland, adrenal gland जो कि किडनी के सबसे ऊपर वाले पार्ट्स में, अब हम समराइज करते हैं। तो इस वीडियो में पढ़े adrenal gland जो होते हैं ये किडनी के सबसे ऊपर वाले भाग में होते हैं, जिसको हम लोग सुपरनल ग्लैंड भी कहते हैं। और इस ग्लैंड का जो भार होता है, एक ग्लैंड का भार फाइव ग्राम होता है। इस भाग, इसके दो पार्ट्स होते हैं, adrenal cortex and adrenal medulla. Adrenal cortex जो होते हैं, adrenal cortex के ऊपर एक और लेयर होती है। adrenal gland जो होते हैं सबसे पहले कैप्सूल्स के लेयर से, जो कि कनेक्टिव टिश्यू कैप्सूल्स के लेयर से कवर्ड होती है। And second is adrenal medulla, adrenal sorry adrenal cortex. Adrenal cortex जो होते हैं, adrenal cortex three layer से, थ्री लेयर ऑफ सेल से बनी होती है। जोना, जोना ग्लैमुलोसा जो कि वन बाय फिफ्थ भाग कॉर्टेक्स का वन बाय फिफ्थ भाग बनाता है। Second layer is zona fasciculata जो कि मिडिल भाग को, जो कि कॉर्टेक्स के मिडिल भाग के थर्ड बाय फिफ्थ भाग को बनाता है। And last is zona reticularis. तो जोना रेटिकुलरिस जो कि, जो कि कॉर्टेक्स के इनर भाग को वन बाय फिफ्थ भाग, कॉर्टेक्स के इनर भाग के वन बाय फिफ्थ भाग को बनाने का काम करती है। And last is adrenal medulla. Adrenal medulla जो कि, जो कि सबसे इनर पार्ट्स होती है adrenal gland की, जो कि फाइट टू फाइट रिस्पॉन्स मतलब सामना करके भगाने का काम करती है। इसमें मेनली जो हार्मोन सीक्रेट करते हैं उसमें मेनली इंक्लूड होते हैं एपिनेफ्रॉन, और इसमें क्रोमेफिन ग्रेनुल्स जो, जो कि protein, lipids, adenine and nucleotides को कंटेंट करने का काम करती है। I hope कि इस वीडियो में आपको adrenal gland के बारे में समझ आया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग hormone of adrenal cortex and hormone of adrenal medulla के बारे में पढ़ेंगे। तब तक के लिए thanks for watching and keep studying.